दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं पार्लियामेंट ऑफ इंडिया अर्थात लोकसभा में अनुवादक के पद की जो भर्ती आई है उसके पुराने प्रश्न पत्र के बारे में। पुराना प्रश्न पत्र या फिर 2008-9 में जब ये ऑफलाइन परीक्षा हुआ करती थी उस समय का प्रश्न पत्र राजभाषा के लोकसभा के वेबसाइट पर उपलब्ध है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने अपने ब्लॉग पोस्ट गली डैश कूचा डॉट ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम पर दिया हुआ है। आप चाहें तो वहां से यह विवरण निकाल सकते हैं। उसमें सिर्फ अनुवादक ही नहीं, कई परीक्षाओं का लिंक दिया हुआ है। आज हम यहाँ चर्चा करने जा रहे हैं कि इसमें प्रश्न पत्र कैसा होता है और क्या-क्या आता है। देखिए, आप सबको पता है कि इसमें जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के कुल वैसे तो डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, डेढ़ सौ अंकों के प्रश्न होंगे, पचहत्तर मिनट समय दिया जाएगा। इसके कई भाग होंगे, जिसमें से सबसे पहले हम पार्ट ए अर्थात general knowledge and current affair पर चर्चा करेंगे। जनरल नॉलेज और करंट अफेयर का जो पेपर होगा, देखिए इसमें कहाँ से पूछा जाता है। जैसे ये पूछा है कौटिल्य का अर्थशास्त्र, who among the following called light of Asia. हाँ, घबराए नहीं, यह प्रश्न पत्र आपको हिंदी में भी मिलेगा, द्विभाषी प्रश्न पत्र होगा। लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है, the battle of Haldi Ghati, who were the contemporaries of Guptas, अर्थात इसमें प्राचीन भारत की कुछ चीजों को भी आप पढ़ना जरूरी होगा। राजा राम मोहन राय अर्थात आजादी के समय की बातें भी, द फॉलोइंग एक्ट्स, कुछ नियम कानून जैसे इंडियन काउंसिल एक्ट है, Indian government of India act, ये चीजें हैं। और उसके बाद जैसे अगर हम नवें दसवें में देखें तो which among the following is not a fundamental right, अर्थात आपको भारत के संविधान के भी कुछ मूलभूत प्रश्न याद करने होंगे। जैसे president of India is elected indirectly by the electoral college consisting of the, अर्थात उनका चुनाव कैसे होता है, ex officio chairman of Rajya Sabha कौन है, मनी बिल क्या है, नंबर ऑफ। अब इसके बाद संविधान से हट करके अब हम आ जाते हैं थोड़ा बायोलॉजी के प्रश्न होंगे कक्षा दस के समतुल्य, जैसे शरीर में हड्डियां कितनी है, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है, which two organs are affected by malaria, सामान्य बीमारियों की, अर्थात ये आपका विज्ञान के बारे में, साइंस के बारे में जो सामान्य जानकारी है उसके बारे में पूछा जाता है। पेनिसिलिन, अर्थात आपको पुराने करंट अफेयर्स से थोड़े कम प्रश्न होंगे, पुरानी चीजें अधिक होंगी, ये सब आप पढ़ चुके होंगे। जैसे the sky is blue in colour due to, इन चीजों को आपको पढ़ना है। उसके बाद स्टेट का है, सेक्स रेशियो है, ये पेपर आपको मिल जाएगा। ये टोटल प्रश्न आपके पचास हैं। भारत की संसद, ये इसका हिंदी अनुरूप है, हिंदी प्रतिरूप है, हिंदी अनुवाद है, आप इसको देख सकते हैं। यह लिंक मैं आपको डाल दूंगा।
इसके बाद आते हैं जनरल इंग्लिश में। जनरल इंग्लिश में सबसे पहला रहेगा choose the correct word from out of the option given that can be substituted in place of the statement against, अर्थात एक बड़ा स्टेटमेंट होगा और उसके बदले एक शब्द, अनेकार्थी शब्दों के लिए एक शब्द इसको कहा जाता है। उदाहरण के लिए इक्यावन नंबर देखिए, a person who dies without making a will, इस तरह की चीजें होंगी। The scientific study of old age and its problem is anthropology, cosmology, archaeology, genealogy जो है। The dead body of an animal is parricide, suicide, carcass and corpus. क्या होगा? कार्कासा होता है प्लेस ऑफ इनवैलिड्स एंड इन इस तरह की चीजें होंगी। अगला जो अंश आएगा वो होगा choose the alternative which best expresses the meaning of the given idiom proverbs, अर्थात ईडियम और प्रोवर्ब्स के भी प्रश्न रहेंगे। पाँच प्रश्न होते हैं, जैसे विंक एट है, मच एडो अबाउट, सामान्य से होंगे जो आप आम दिनों में करते हैं। Find out which part of the sentence has an error. ये sentence A B C D, Kalidas is Shakespeare of India, कहाँ एरर है? Neither of the three table, ये इस तरह की चीजें सामान्य अंग्रेजी का वो भी आप जानते हैं। इसके बाद आते हैं pick up the most effective word from given words to fill in the blanks, अर्थात फिल इन द ब्लैंक्स ये ssc की परीक्षा में आप लोग देख चुके हैं। The manager tried hard to, क्या करना होगा, encourage, permit, motivate his men to return, यहाँ मोटिवेट होना चाहिए। The man is so ill, इस तरह की चीजें होंगी। उसके बाद जो आएगा चूज द सिनोनिम्स, पाँच नंबर का होगा, तिहत्तर से लेकर अस्सी तक, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ है इसमें। उसके बाद एंटोनिम सिनोनिम्स भी एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ सात पंद्रह, अर्थात टोटल पंद्रह नंबर होगा एंटोनिम सिनोनिम्स का, अगर ये पैटर्न फॉलो होता है तो। उसके बाद फिर प्रीपोजिशन होगा, नॉन कंप्लायंस क्या होगा, नॉन कंप्लायंस के बाद ऑफ लगता है, ही मेड के बाद अप होता है, उसके बाद पुटिंग ऑफ ऑन अप, ये इस तरह के होंगे। प्रीपोजिशन बहुत आसान है। उसके बाद है select the best word most closely, मतलब जो उसके आसपास का है, अर्थात ये भी एक तरह का सिनोनिम्स हो जाता है। इसके बाद आते हैं सामान्य हिंदी में। हिंदी में है कि गद्यांश एक दिया हुआ है, कॉम्प्रिहेंशन जिसे कहते हैं, और उसमें से आपको उत्तर लिखना है। अनुशासन का अर्थ है, एक पैरा है और उसको पढ़ के लिखना है। इसके लिए मैं पहले बता चुका हूं कि पैसेज पढ़ने की आपको आदत डालनी होगी। उसके बाद आता है समानार्थी शब्दों का चयन। ये देखिए यहाँ है समानार्थी अपकार का क्या होगा, अपकार का आप प्रतिशोध, बदला, भलाई, इस तरह से लिखेंगे। उसके बाद आता है विलोम शब्द 111 से 115, अर्थात यहाँ भी पांच है। उसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, ये भी है। आपके उपदेश ने मेरे दिल के घट खोल दिए, पट खोल दिए, पाट खोल दिए, इस तरह का एक होगा मिलता जुलता। और उसके बाद मुहावरे हैं, मुहावरों गहरा हाथ मारना, तीन पाँच करना, सामान्य से मुहावरे हैं। उसके बाद आपका आता है प्रत्येक वाक्य के लिए दिए गए विकल्प में से एक शब्द चुनिए जिसे वार करना कठिन हो, अनेकार्थी शब्द जिसे कहते हैं, जिसे पार करना। पार करना क्या? दुर्गम, अगम्य, आगम, जो देखने में विशाल एवं सुंदर हो, परमेष्ट भव्य, जीवन के अंत तक। इनका हल मैं फिर कभी चर्चा करूंगा, आज प्रश्न पत्र पर चर्चा कर लिया जाए। निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? अब ये देख लीजिए, एक तरह का सामान्य ज्ञान हो गया भाषा से संबंधित। हिंदी की लिपि कौन सी है? अधिकांश लोग इसमें आजकल तो रोमन बना दिए हैं, पर देवनागरी है, संस्कृत न लिखें। हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? चौदह सितंबर। सदा एक वचन में प्रयोग होने वाला हस्ताक्षर, सोना, पुस्तक और सहायता। सोना सदा एक वचन में होता है क्योंकि धातु का प्रयोग हम हमेशा एक वचन में करते हैं। हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा किस रूप में अधिक प्रसिद्ध है? ब्रजभाषा में काव्य है। कौन सा काव्य है? रामायण है, तो उससे आप निकाल सकते हैं। शब्दकोश में कौन सा शब्द पहले आएगा, ये आप लोगों ने pgdt में पढ़ा है। आँच, आँख, आँख और आकर कहा जाता है, पहले अनुस्वार फिर उसके बाद आ, इस तरह से आप निकाल सकते हैं। निम्नलिखित प्रत्येक शब्द की वर्तनी की भूलें अगर आप सही हिंदी लिखने का अभ्यास करते हैं तो समझ पाएंगे, अगर आप रोमन अंग्रेजी का अभ्यास करते हैं तो थोड़ी कठिनाई होगी। इसमें से तात्कालीन होना चाहिए विकल्प ख। इस तरह के प्रश्न होंगे। उसके बाद आता है लोकोक्तियों का चयन करें। एक और एक ग्यारह क्या होना, भाग जाना होता है, पर उपदेश कुशल बहुतेरे, इस तरह के एक सौ इकतालीस से एक सौ पैंतालीस अर्थात पांच होंगे। उसके बाद संभावित तात्पर्य दिए गए हैं, जैसे अनुदान क्या होता है, विश्वविद्यालय द्वारा गरीब विद्यार्थियों को दी गई धनराशि, ये भी होता है। विशेष कार्य हेतु दी, दी जाने वाली शासकीय आर्थिक सहायता, इसमें से जो निकले वो आप लगा सकते हैं। अर्थात ये भी हो गया कि एक शब्द है और अनेकार्थी, अर्थात अनेकार्थी के दो विकल्प आ गए आपके। इसके पहले आया था बड़े वाक्य, उसमें से चुनना था, और छोटे वाक्य में से बड़ा वाक्य चुनना है। इसके बाद हम आते हैं जो मुख्य है, translation from English to Hindi. Translation के लिए जो पैसेज है, ये इसमें कोई शक नहीं कि थोड़ा कठिन होगा, उसका आप अभ्यास करें। Undoubtedly our country has progressed a lot towards redeeming this pledge. इसका anuwad थोड़ा कठिन होगा, आप यदि चाहेंगे तो अगले सत्र में एक आध दिन मैं इस पर चर्चा कर लूंगा। पैंतीस नंबर का होता है और यही विजय जीत दिलाने वाला होता है। इसके बाद अगला है, दो पैसेज हैं, आपको दोनों करना होता है। अगला है पच्चीस नंबर का, पैंतीस और पच्चीस कितना हो गया, पैंतीस पाँच चालीस बीस साठ अंक का। उसके बाद हिंदी इक्विवेलेंट है, किसी मित्र ने मुझे साझा किया था। नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी ये भारत सरकार की है। Time overrun, pro tem speaker, इसमें दो दो शब्दों को मिला के दिया गया। माइनट्स ऑफ डिसेंट, माइनट्स अलग कार्यवृत्त होता है, डिसेंट मतलब जो नाखुश रहते हैं, वो आप ढूंढ के लिखिएगा। इसके लिए भी मैंने शब्दावली का लिंक आपको अपने ब्लॉग में दिया हुआ है, Gali dash Kucha dot blogspot dot com, वहाँ से शब्दावली और शब्दकोशों का लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं। आर्म फोर्सेस के लिए सशस्त्र सेना होता है, फिडल फैडल, इस तरह की चीज़ें हैं। इसके बाद जो अगला आता है translation from Hindi to English, यह भी एक निर्णायक होता है। इसमें दो पैसेज दिए हुए हैं। हमारा देश विश्व के विशालतम और सबसे स्थायी लोकतंत्रों में से एक है, इस तरह शुरू होता है। दो दो पैराग्राफ है इसका तीस अंक का, उसके बाद फिर आएगा दो पैराग्राफ है वो भी तीस, अर्थात साठ अंक का हो गया। वहाँ पैंतीस पच्चीस था, यहाँ तीस तीस है। उसके बाद ये इसके लिए आपको शब्दावली का प्रयोग करना पड़ेगा। अनुपूरक अनुदान मांगे, अनियत दिन वाला प्रस्ताव, ये अलग अलग शब्द को जोड़ करके बनाया गया है। विधान कार्य, अनुपूरक कार्य, कार्य मंत्रणा, इस तरह की चीजें हैं। और उसके बाद आता है फिर एसे एंड precie राइटिंग। आप लोगों ने एसे की तैयारी की होगी, तीस नंबर का एसे होता है, जैसे judicial activism and Indian democracy, ये है importance of Indo sub nuclear agreement. ये सारे टॉपिक्स मैं आपको पहले कवर करा चुका हूं, आप देख लीजिएगा। इस तरह के टॉपिक्स आते हैं, थोड़े से इनका स्टैंडर्ड या अच्छा होता है ssc से, थोड़ा कठिन होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। उसके बाद precie लिखना, precie पर भी हमारा एक वीडियो है, आप देख सकते हैं, उसका भी लिंक मैं यहाँ दे दूंगा। precie कैसे लिखें, precie का मतलब होता है सारांश। एक बड़ा पैराग्राफ है, ये देखिए काफी लंबा पैराग्राफ है, चार सौ बाईस शब्द हैं, इसका आपको precie लिखना है। अब इसके बाद आता है किसी एक विषय पर निबंध लिखें हिंदी में और उसके बाद फिर एक तिहाई सारांश लिखें। बस इतना अगर आप कर लेते हैं तो आपकी सफलता सुनिश्चित हो जाती है। समय कम है, आपको पढ़ना अधिक है, आप स्मार्ट स्टडी करिए, आपकी सफलता आपके द्वार आएगी। ढेरों शुभकामना। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।